हेलो बच्चों, हमारा सौरमंडल के द्वितीय भाग के साथ मैं हाजिर हूँ। तो जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा था कि हमारी पृथ्वी का एक उपग्रह है जिसे हम कहते हैं चंद्रमा, किंतु जो अन्य ग्रह हैं उनके कितने उपग्रह हैं आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे। तो देखो, सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि जो अन्य ग्रह हैं उनके बारे में देखो। बुध, बुध है, बुध का कोई उपग्रह नहीं है। इसी तरीके से शुक्र का भी कोई उपग्रह नहीं है। पृथ्वी का एक उपग्रह है चंद्रमा। मंगल के उपग्रह हैं दो, बृहस्पति के उपग्रह हैं सिक्सटी नाइन जो कि सबसे ज़्यादा हैं। जो हमारे सौरमंडल के आठ ग्रह हैं उनमें सबसे ज़्यादा उपग्रह बृहस्पति के हैं सिक्सटी नाइन या उनहत्तर। शनि के बासठ हैं, शनि के उपग्रह हैं बासठ, यूरेनस के हैं सत्ताईस और नेपच्यून के हैं चौदह। तो इस तरीके से हमने पता किया कि किस ग्रह के कितने उपग्रह हैं। अब हम बात करते हैं चंद्रमा की, जो कि पृथ्वी का एक उपग्रह है और जिसे हम क्या कहते हैं, चंदा मामा। तो हमारी पृथ्वी का यह एकमात्र उपग्रह है। इसका जो व्यास है वो पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई है और हमारी पृथ्वी के जो सबसे नज़दीक आकाशीय पिंड है वो चंद्रमा है। यानी जितने भी आकाशीय पिंड होते हैं उनमें जो सबसे नज़दीक है वो चंद्रमा है। और इसकी दूरी कितनी है? सबसे नज़दीक होने के बावजूद भी इसकी दूरी है तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर। तो तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर की दूरी पर हमारा सबसे नज़दीकी आकाशीय पिंड स्थित है, जिसको हम चंद्रमा के नाम से जानते हैं। ये भी सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होता है क्योंकि इसका खुद का कोई प्रकाश नहीं है। और पृथ्वी के सबसे अधिक निकट होने के कारण यह सबसे बड़ा और चमकीला दिखाई देता है। एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कि शुक्र और यूरेनस जो हैं इनको छोड़कर सभी ग्रह घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में परिभ्रमण करते हैं और शुक्र और यूरेनस करते हैं सुई की घड़ी की दिशा में ही, बाकी करते हैं उसकी विपरीत दिशा में। अब हम बात करेंगे क्षुद्र ग्रह की। क्षुद्र ग्रह को हम बोलते हैं इंग्लिश में एस्ट्रोनॉइड्स, सुना होगा एस्ट्रोनॉइड्स। तो अभी हमने देखा था ना मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में जो एक रेड कलर की सी पट्टी हमें दिख रही थी और बहुत ज़्यादा गैप था, उसी में ये छोटे-छोटे पिंड पाए जाते हैं और ये भी सूरज की परिक्रमा करते हैं। इन्हीं को हम क्या कहते हैं, क्षुद्र ग्रह। तो अगर ये पूछा जाए कि क्षुद्र ग्रह क्या है, तो मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच असंख्य छोटे-छोटे पिंड पाए जाते हैं जो कि सूरज की परिक्रमा करते हैं। उन्हीं को हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं क्षुद्र ग्रह। एक होते हैं उल्का पिंड। ये सब आकाशीय पिंड हैं जो आकाश में दिखते हैं और जो हमारे सौर परिवार का एक हिस्सा है। उल्का पिंड होते हैं जो सूरज के चारों तरफ ये भी चक्कर लगाते हैं और ये भी पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं।
और ये कभी-कभी पृथ्वी के इतने निकट आ जाते हैं कि पृथ्वी के वायुमंडल के साथ रगड़कर जलने लगते हैं और फिर ये पृथ्वी पर गिर जाते हैं। इनको ही हम कहते हैं टूटता हुआ तारा। फिर आते हैं पुच्छल तारे, जिन्हें हम कॉमेट्स कहते हैं। पुच्छल तारे या धूमकेतु भी उनको कहा जाता है। ये चट्टान, बर्फ, धूल और गैस से बने आकाशीय पिंड होते हैं। ये भी अपनी कक्षा में घूमते हैं और ये सूरज के पास आ जाते हैं। जब ये सूरज के बहुत पास आते हैं तो सूरज के अंदर तो बहुत ज़्यादा गर्मी है, तो उसकी वजह से जो इनकी गैस है और धूल और बर्फ़ है वो सब वाष्प में बदल जाती है, मीन्स धुएँ जैसी हो जाती है वो। और यही जो वाष्प है ये एक लंबी सी चमकीली पूंछ के रूप में बाहर निकल जाती है, जो कि हमें दिखती है। तो यही होती है, इसको हम क्या कहते हैं, जो ये निकल जाती है ये होती है पुच्छल तारे की पूंछ। अब हम बात करते हैं, तुम भी सोच रहे होगे इस बारे में कि इतने सारी चीज़ें बता दी कि ग्रह हैं, उपग्रह हैं और उल्का पिंड हैं, क्षुद्र ग्रह हैं, धूमकेतु हैं, ये सब सूरज के चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं और कभी आपस में टकराते नहीं हैं। तो ऐसा नहीं होता, ये आपस में कभी नहीं टकराते। क्यों नहीं टकराते? क्योंकि इन सब का जो मार्ग है वो अलग-अलग है। जैसे यहाँ हम देख सकते हैं, ये देख रहे हो ना, यहाँ पे देखो, जैसे कि इस, ये अपनी इस उसमें घूमेगा, ठीक है, ये कहाँ घूमेगा? कोई भी ग्रह जब घूमेगा उसकी अपनी अलग कक्षा है और वो उसी कक्षा में घूमता रहता है, तो वो कभी भी आपस में एक दूसरे से नहीं टकराएगा। जैसे ये सूरज है, इसके चारों ओर ये घूम रहा है, फिर इसके चारों ओर दूसरा घूम रहा है, उसी के चारों ओर तीसरा भी घूम रहा है, चौथा भी घूम रहा है, तो क्या ये आपस में टकराएंगे? ये सब तो अपनी अपनी कक्षा में घूमते रहेंगे, तो इसलिए ये कभी भी आपस में एक दूसरे से टकराते नहीं हैं। एक होती है कुइपर मेखला या कुइपर बेल्ट। ये क्या होती है? जो सबसे लास्ट का ग्रह है ना नेपच्यून, उसके पार सौरमंडल के आखिरी सिरे पर एक तस्तरी जैसी विशाल पट्टी होती है जिसमें ढेर सारे खगोलीय पिंड हैं, जिनमें से कई बर्फ से बने हैं और धूमकेतु भी उसी क्षेत्र से आते हैं और वो आ, आते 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 पृथ्वी के और सूरज के बहुत नज़दीक आ जाते हैं। और प्लूटो जो है, प्लूटो वो भी इसी में ही स्थित है। तो जो मैंने बताया था ना प्लूटो कि अब वो नौवां ग्रह नहीं है, तो वो क्या करता था, वो नेपच्यून की कक्षा का अतिक्रमण करता था, इसीलिए उसको 24 अगस्त 2006 को ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया। इसमें सिर्फ आपको डेट याद रखनी है, 24 अगस्त 2006 को उसे ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया।
ये सारी चीज़ें जहाँ पाई जाती हैं उसको हम कहते हैं ब्रह्मांड। क्या है ब्रह्मांड? ब्रह्मांड एक बहुत ही मतलब खुले आकाश में आपने देखा हो तो बहुत चौड़ी सफ़ेद पट्टी की तरह चमकदार पथ है उसका, करोड़ों तारों का समूह है, करोड़ों तारों का समूह। और ये जो चमकीली सी पट्टी दिखती है उसे हम कहते हैं आकाश गंगा या गैलेक्सी। तो हमारी आकाशगंगा यानी जिसमें ये सारी चीज़ें हैं, हमारा सौर परिवार है जिसमें, उसका नाम है मंदाकिनी। जो भाग पृथ्वी से हमें दिखाई देता है उसे हम कहते हैं मिल्की वे। और यह सर्पिलाकार तस्तरी स्पाइरल डिस्क के जैसा है और इसमें लगभग एक अरब तारे हैं। और हमारा सौरमंडल भी इसी आकाशगंगा का एक भाग है। तो हमारा सौरमंडल किस आकाशगंगा का एक भाग है? मंदाकिनी का। इसी प्रकार की करोड़ों आकाशगंगाएं मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं। तो ब्रह्मांड को हम नाप नहीं सकते, वो अनंत है, विशाल है, उसको हम पता ही नहीं कर सकते कि वो कैसा है। एक जो चीज़ आती है जो हमने पढ़ा अभी कि इतना कि प्रकाश वर्ष, प्रकाश को इतने दूरी तय करने में इतना समय लगता है। तो प्रकाश वर्ष क्या है? दूरी मापने की इकाई है। प्रकाश द्वारा अंतरिक्ष में एक वर्ष में चली गई दूरी, जो लाइट है ना, लाइट प्रकाश, वो एक वर्ष में अंतरिक्ष में जो दूरी चलती है उसी को हम प्रकाश वर्ष कहते हैं। तो ब्रह्मांड इतना बड़ा है, इतना बड़ा है कि इसके एक, एक समान प्रकाश अगर एक समान गति से चले तो भी उसको एक सिरे से दूसरे सिरे तक चलने में एक लाख वर्ष लगेंगे। इतना बड़ा है हमारा ब्रह्मांड। अब हम बात करेंगे किसकी, नेक्स्ट हम क्या देखते हैं, एक हाँ एक है ब्लैक होल। ब्लैक होल क्या कहते हैं? ब्लैक होल एक ऐसा होता है जिसमें कि कोई भी चीज़ दिखती ही नहीं है, मतलब सारी चीज़ें उसके अंदर जाके खो जाती हैं, वो कभी फिर वापस नहीं आती। इवन अगर प्रकाश भी उसमें चला जाए तो वो वापस नहीं दिखता हमें, इसीलिए उसको ब्लैक होल कहा जाता है। हाँ, तो ब्लैक होल क्या है बेटा? ब्लैक होल एक ऐसा आकाशीय पिंड है जिसका भार बहुत अधिक, जिसका बहुत अधिक भार अथवा द्रव्यमान अत्यंत सीमित स्थान पर एकत्र रहता है, यानी कि जो इसका घनत्व है वह बहुत अधिक होता है। मतलब एक छोटी सी जगह पर उसकी सारी ताकत होती है। एक तरीके से आप ये समझ लो कि किसी एक छोटी सी जगह पे उसके शरीर की कोई चीज़ है जिसकी बहुत सारी ताकत है और वो किसी एक ही जगह पर इकट्ठी हो गई तो उसका घनत्व ज़्यादा हो जाएगा। तो इसी तरीके से ब्लैक होल होता है और ये इतना शक्तिशाली होता है उसका गुरुत्वाकर्षण कि कोई भी उसके उस आकर्षण से बच नहीं सकता, यानी कि प्रकाश भी उसके अंदर नहीं जा सकता, इसीलिए उसको उसमें कुछ नहीं दिखता, काला होता है वो, इसीलिए उसको क्या कहते हैं? Black hole.
तो बस यह था हमारा आज का चैप्टर। इतनी ही इसमें चीज़ों के बारे में बताया गया था जो कि हमारी कंप्लीट हो गई हैं। आप इसमें देख सकते हो अंतरिक्ष किसे कहते हैं, ब्रह्मांड किसे कहते हैं, उपग्रह किसे कहते हैं, खगोलविद किसे कहते हैं, ये सब अब आप इस पाठ के आधार पर अपनी अपनी कॉपी में लिख लेना। तो ये हमारा आज का पाठ यहीं समाप्त होता है। फिर हम अगले अगले वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ।